प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Golden Pathshala में। दोस्तों, राष्ट्रीय मींस कम मेरिट स्कॉलरशिप एग्जाम के लिए आज की वीडियो में सामाजिक विज्ञान यानी सोशल साइंस का रियल प्रश्न पत्र सॉल्व करेंगे। प्यारे बच्चों, ये प्रश्न पत्र हमने लिया है मध्य प्रदेश nmms exam 2023 की परीक्षा से, तो काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है। यदि आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं और सभी प्रश्न अच्छे से तैयार कर लेते हैं तो 100% यहाँ से आपको 3 से 4 प्रश्न सेम टू सेम देखने को मिलेंगे। तो इसी पैटर्न पर आधारित आपका 2025 में भी पेपर आएगा, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। सभी लोग वीडियो को एक बार अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। आइए देखते हैं। तो बच्चों, पहला प्रश्न 36 नंबर दिया गया है, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ अट्ठानवे, पंद्रह सौ नब्बे, सोलह सौ या 1905। तो ईस्ट इंडिया कंपनी की बच्चों स्थापना हुई थी 1600 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 37 नंबर, स्थायी बंदोबस्त किस गवर्नर जनरल के शासन काल में लागू की गई थी? तो स्थायी बंदोबस्त सन सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा लागू की गई थी। तो ऑप्शन नंबर इसका बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न करते हैं। 38 नंबर प्रश्न है, 18वीं शताब्दी में भारतीय नील की मांग बढ़ जाने के कारणों में से इनमें से कौन सा कारण नहीं है? जो नहीं है वो आपको बताना है। ऑप्शन कह रहा है कि ब्रिटेन में औद्योगिकरण होना, विश्व भर का नील का उत्पादन आधा हो जाना, भारत उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है तथा नील की पैदावार यहाँ अच्छी होती है, और डी ऑप्शन है भारतीय नील का निर्यात बढ़ाना चाहते थे। तो इसका बच्चों सही आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी, भारतीय नहीं चाहते थे कि हम नील की खेती उगाएँ, लेकिन ज़बरदस्ती किसान जो है नील की खेती उगवाते थे, करवाते थे। तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, भारतीय अपना निर्यात बढ़ाना नहीं चाहते थे। 39 नंबर प्रश्न है, बैगा जनजाति के लोग स्वयं को क्या मानते थे? मजदूर, जंगल की संतान, व्यापारी या वैद्य? तो इसका बच्चों सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जंगल की संतान मानते थे अपने आप को बैगा जनजाति के लोग। 40 नंबर प्रश्न है, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ था? सत्रह सौ सत्तावन, अट्ठारह सौ सत्तावन, अट्ठारह सौ अट्ठावन या अठारह सौ उनसठ। तो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम ये हुआ था अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है 41 नंबर, भारत में अंग्रेजी शिक्षा प्रणाली किसने आरंभ की थी?
यदि आपको अच्छा दिखाई ना दे रहा हो तो आप लोग मोबाइल से वीडियो की क्वालिटी थोड़ा सा बढ़ा लीजिए। अगर आप 720 पिक्सल पर देखेंगे तो बहुत ही अच्छा आपको दिखाई देगा। तो भारत में अंग्रेजी शिक्षा प्रणाली किसने लागू की थी? तो Lord Macaulay is the right answer. पहला ऑप्शन इसका बच्चों सही जवाब हो जाएगा। बयालीस नंबर प्रश्न है, बंगाल का विभाजन कब हुआ था? 1911, 1920, 1919 या 1905? तो बंगाल का विभाजन बच्चों हुआ था 1905 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था और 1920 में जो है असहयोग आंदोलन शुरू किया गया था। तैंतालीस नंबर प्रश्न है, शांति निकेतन को स्थापना किसने की थी? यानी शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी? महात्मा ज्योतिबा राव फूले, रविन्द्रनाथ टैगोर, स्वामी विवेकानंद, स्वामी दयानंद। तो इसका बच्चों राइट आंसर हो जाएगा option number B, Rabindranath Tagore ने शांति निकेतन की स्थापना की थी। ज्योतिबा राव फूले इन्होंने जो है सत्य शोधक समाज की स्थापना की थी और गुलामगिरी नामक पुस्तक लिखी थी। स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। दयानंद सरस्वती इन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी। तो इनकी जो संस्थाएँ हैं उनको जरूर याद रखिएगा, एक प्रश्न आपको यहाँ से जरूर मिलेगा। नेक्स्ट प्रश्न है चवालीस नंबर, निम्न युग्मों को सुमेलित कर सही विकल्प चुनिए। कौन सा विकल्प सही है पहले आप मिलान कर लीजिए। कबीर ने जो है बीजक लिखा था तो एक का चौथा, गुरु नानक गुरु ग्रंथ साहिब हो जाएगा, सूरदास ने सूरसागर लिखा और तुलसीदास ने रामचरितमानस लिखा। तो इस हिसाब से आपका ऑप्शन नंबर सी बन जाएगा राइट आंसर। चलिए C option is the right answer. जिन बच्चों ने सी ऑप्शन दिया है उनका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पैंतालीस नंबर है, जगन्नाथ मंदिर पुरी भारत के किस राज्य में स्थित है? राजस्थान, उड़ीसा, मध्य प्रदेश या महाराष्ट्र? तो जगन्नाथपुरी उड़ीसा में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। छियालीस नंबर प्रश्न है, कवि कल्हण द्वारा रचित कश्मीर के राजाओं का इतिहास बताने वाला संस्कृत काव्य क्या है? अभिज्ञान शाकुंतलम, विक्रमांक देवचरित, राजतरंगिणी या मृच्छकटिकम? तो इसका बच्चों राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, राजतरंगिणी लिखा था कल्हण ने। काफ़ी महत्वपूर्ण ये जो है रचना है, कई बार पूछा गया है, वो चाहे मध्य प्रदेश हो या उत्तर प्रदेश हो, बिहार हो, राजस्थान हो, सबके लिए बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न है। सैंतालीस नंबर प्रश्न है, भारत के राष्ट्रगान जनगणमन के रचयिता हैं बंकिम चंद्र चटर्जी, स्वामी विवेकानंद, रविन्द्रनाथ टैगोर या अरविंद घोष? तो इसका बच्चों सही आंसर है option number C, Rabindranath Tagore ने जनगणमन राष्ट्रगान लिखा था। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और बंकिम चंद्र चटर्जी ने वंदे मातरम यानी राष्ट्रीय गीत लिखा था। अड़तालीस नंबर प्रश्न है, पृथ्वी की ठोस परपटी या कठोर ऊपरी परत को क्या कहते हैं? वायुमंडल, जलमंडल, स्थलमंडल या जैवमंडल। तो ऊपरी जो है ठोस परपटी और कठोर ऊपरी परत को स्थलमंडल कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका बच्चों सही आंसर हो जाएगा। उनचास नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों को सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए विकल्प को चुनिए, सही विकल्प को चुनना है। उनचास नंबर में मिलान कर लीजिए। तापमापी तापमान का मापन होता है, बैरोमीटर वायुदाब मापता है और रेन गेज वर्षा मापक यंत्र होता है, वात दिग्दर्शी ये पवन की दिशा मापता है। तो इस हिसाब से जो आपका आंसर बनेगा वो ऑप्शन नंबर बी बनेगा, ए का तीसरा बी का पहला, ए का तीसरा बी का पहला, बिल्कुल बी ऑप्शन आपका बच्चों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पचास नंबर, वायुमंडल की वह परत जिसमें हम सांस लेते हैं कहलाती है। मध्यमंडल, बाह्यमंडल, समताप मंडल या क्षोभ मंडल। तो हम लोग क्षोभ मंडल में रहते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही जवाब है, क्षोभ मंडल में ही हम लोग सांस ले पाते हैं। इक्यावन नंबर प्रश्न कहता है कि भारत के उत्तरी क्षेत्र की गर्म एवं शुष्क स्थानीय पवन को क्या कहते हैं? लू, स्थानीय पवन, मौसमी पवन या ध्रुवीय पूर्वी पवन। तो इसका बच्चों सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, लू कहा जाता है। ठीक, शुष्क और गर्म पवन जो गर्मियों के मौसम में अप्रैल अप्रैल से जून तक चलती हैं तो वो लू कहलाती हैं। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सही है। बावन नंबर प्रश्न है, भूकंप मापने का यंत्र है बैरोमीटर, फैदोमीटर, सिस्मोग्राफ या थर्मामीटर। तो भूकंप मापने के लिए सिस्मोग्राफ नामक यंत्र का उपयोग किया जाता है और इसके नापने की इकाई होती है बच्चों डेसिबल। डेसिबल में रिक्टर पैमाने पर मापा जाता है। तिरपन नंबर प्रश्न कहता है कि सूर्य व चंद्रमा के शक्तिशाली गुरुत्वाकर्षण बल के कारण पृथ्वी की सतह पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो सूर्य और चंद्रमा की जो गुरुत्वाकर्षण की शक्ति है इससे कारण ज्वार भाटा जैसी दशाएं देखने को मिलती हैं। तो इसका बी ऑप्शन बच्चों सही है, ज्वार भाटा आता है। चौवन नंबर प्रश्न है, सामान्यतः गर्म सागरीय धाराएं उत्पन्न होती हैं। तो यहाँ करा है कि गर्म धाराएं कहाँ पर उत्पन्न होती हैं? ध्रुवों के निकट, भूमध्य रेखा के निकट, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों इसका बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। भूमध्य रेखा के निकट जो है महासागरीय धाराएं उत्पन्न होती हैं, क्योंकि भूमध्य रेखा के आसपास जो है सूर्य की किरणें सीधी पड़ती हैं, इसलिए गर्मी ज़्यादा होती है और यही कारण है कि यहाँ से गर्म जलधाराएँ निकलती हैं। और हमने आप सभी को बताया भी था कि जो जलधाराएं भूमध्य रेखा से ध्रुवों की तरफ बहती हैं वो गर्म जलधाराएं होती हैं। जैसे आपकी क्यूरेशियो की जलधारा हो गई, गल्फ स्ट्रीम हो गई, तो ये हैं गर्म जलधाराएं। तो भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाती हैं और ध्रुवों पर बर्फ़ जमी होती है, वो बर्फ़ होती है ठंडी, तो वहाँ पर जो बर्फ़ पिघलेगी और वहाँ से जो धारा उत्पन्न होगी वो ठंडी जलधारा होगी। तो गर्म जलधाराएं भूमध्य रेखा से। चलिए पचपन नंबर प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा नदी बेसिन कौन सा है? अमेजन, अमेजन, गंगा, ब्रह्मपुत्र, नील नदी या मिसिसिपी। तो अमेजन नदी बेसिन जो है ये विश्व का सबसे बड़ा बेसिन है। ऑप्शन नंबर ए सही है। छप्पन नंबर प्रश्न कहता है कि निचले इलाके किसके लिए अति संवेदनशील होते हैं? भूकंप, भूस्खलन, बाढ़ या फिर सुनामी। तो बाढ़ के लिए बच्चों होते हैं, थोड़ा सा भी पानी बारिश हुई तुरंत बाढ़ आ गई तो निचले इलाके अति संवेदनशील होते हैं बाढ़ के लिए। ऑप्शन नंबर सी सही है। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है सहारा, थार, कालाहारी मरुस्थल या गोबी। तो बच्चों सहारा मरुस्थल सबसे बड़ा मरुस्थल है, ये अफ्रीका महाद्वीप में पाया जाता है। अट्ठावन नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन प्रकृति के संरक्षण के अनुकूल नहीं है? पौधे लगाना, नल के उपयोग के बाद तुरंत बंद कर देना, या फिर खरीदारी के पश्चात पॉली बैग को फिर से उपयोग करना, कक्ष से निकलने के पश्चात बिजली के उपकरण बंद कर देना। तो बच्चों बिजली के उपकरण अगर हम बंद करेंगे तो उससे प्रकृति पर कोई खास प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि बिजली तो प्रदूषण उत्पन्न नहीं करती है। तो ऑप्शन नंबर डी भी आपका इसका हो सकता है। वैसे कंफ्यूजन है, आप लोग बताइएगा आपकी क्या राय है, डी ऑप्शन होगा या फिर बी ऑप्शन होगा। क्योंकि बी ऑप्शन ये इसलिए नहीं हो सकता है क्योंकि खरीदारी के पश्चात आप पॉली बैग को पुनः उपयोग करेंगे तो ये प्रकृति के अनुकूल होगा। हालांकि हमको पॉली बैग का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तो इसका डी ऑप्शन है। बाकी आप लोग की क्या प्रतिक्रिया है आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिएगा। उनसठ नंबर प्रश्न है, भारत के लौह अयस्क उत्पादक राज्यों में किस राज्य में सर्वाधिक उत्पादन होता है? तो सर्वाधिक लौह अयस्क का उत्पादन किस राज्य में होता है? ऑप्शन है झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ या कर्नाटक। तो इसका बच्चों सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उड़ीसा राज्य में सबसे अधिक लौह अयस्क का उत्पादन किया जाता है। साठ नंबर प्रश्न है, एक राष्ट्र के संविधान में शामिल है नियम, कानून, दोनों, ए और बी, इनमें से कोई नहीं। तो एक राष्ट्र के संविधान में नियम और कानून दोनों शामिल होते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा।
इकसठ नंबर प्रश्न है, किसी लक्ष्य या सिद्धांत को उसके सबसे शुद्ध या सर्वश्रेष्ठ रूप में कहा जाता है। मनमानी, आदर्श, राजनीति या इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों इसका बी ऑप्शन सही है, आदर्श कहलाता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है बासठ नंबर, यदि किसी कारखाने में तेरह वर्ष का बालक कार्य कर रहा हो तो उसे क्या कहेंगे? शिक्षा की स्वतंत्रता, आय अर्जन की समानता, बाल श्रम, इनमें से कोई नहीं। तो अगर तेरह वर्ष का कोई बालक काम कर रहा है तो उसे बाल श्रम कहेंगे। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तिरसठ नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? तो आप सभी को पता होगा, हमने कई बार बताया है कि मौलिक अधिकार कौन सा नहीं है। समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार या संपत्ति का अधिकार। तो संपत्ति का अधिकार इस समय वर्तमान में मौलिक अधिकार नहीं है, ये एक सामान्य और विधिक अधिकार बनकर रह गया। तो डी ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। चौंसठ नंबर प्रश्न है, आम चुनाव में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन यानी ईवीएम का प्रयोग सर्वप्रथम कब किया गया था? 2004, 2009, 2014, 2019। तो 2004 के चुनाव में सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का उपयोग किया गया था। पैंसठ नंबर प्रश्न है, ऐसे लोगों का समूह जो संसद द्वारा बनाए गए कानूनों को लागू करने के लिए मिलकर कार्य करते हैं कहलाती है। व्यवस्थापिका, न्यायपालिका या कार्यपालिका। तो संसद द्वारा बनाए गए कानूनों को लागू करने का काम कार्यपालिका का होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका बच्चों सही आंसर हो जाएगा। छियासठ नंबर प्रश्न है, देश के किसी नागरिक को ऐसा लगता है कि उसे मौलिक अधिकारों का उल्लंघन हुआ है तो वह उसके लिए किसकी शरण में जा सकता है? विद्यालय, स्वास्थ्य केंद्र, न्यायालय या मंदिर। तो जा सकता है न्यायालय को अपने अधिकारों के संरक्षण के लिए। ठीक, सड़सठ नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा जल संबंधी रोग है? हैजा, आई फ्लू, प्लेग या चेचक। तो जो हैजा बच्चों है ये दूषित जल से होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अड़सठ नंबर प्रश्न है, जन सुविधाओं के लिए सरकार को धन कहाँ से प्राप्त होता है? लोगों से वसूल वसूला गया आयकर, लोगों से वसूला गया जुर्माना, लोगों से वसूले गए अन्य कर। तो उपरोक्त सभी आपका सही आंसर हो जाएगा। D option is the right answer. चलिए उनहत्तर नंबर प्रश्न है बच्चों, बाल श्रम के विरुद्ध कानून लागू किया गया था 2005, 2006, 2013 या 2009। तो बाल श्रम के विरुद्ध कानून बनाया गया 2005 में, बाल संरक्षण अधिनियम। तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा।
सत्तर नंबर प्रश्न है, मध्य प्रदेश में किस नदी के तट पर कुंभ मेला लगता है? नर्मदा, केन, सोन या क्षिप्रा? तो मध्य प्रदेश में उज्जैन है और उज्जैन में कुंभ मेला लगता है और उज्जैन जो है वो क्षिप्रा नदी के तट पर है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो ये बच्चों रहे आपके 35 प्रश्न सामाजिक विज्ञान के, और सेम इसी प्रकार से बच्चों प्रश्न पत्र आएगा। अगर आप इन प्रश्नों को तैयार कर लेंगे, पढ़ लेंगे, तो हंड्रेड परसेंट यहाँ से आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो आप सभी लोग वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सभी ग्रुपों में शेयर कर दीजिए। मिलते मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।